Hello friends, welcome to amazing kitchen recipes. तो आज इस वीडियो में मैं आपके संग बहुत ही टेस्टी chawal ki kheer की रेसिपी लेकर के आई हूँ। और इसमें ना तो मैं मिल्क पाउडर डालूँगी, ना ही कंडेंस मिल्क और ना ही मावा। तो चलिए बनाते हैं chawal ki kheer. उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। तो chawal ki kheer बनाने के लिए मैं यहाँ पे बासमती Rice ले रही हूँ, वन फोर्थ कप। ग्राम में देखें तो पचपन ग्राम है। अच्छे से दो से तीन पानी से चावल को वॉश करेंगे। आप चाहें तो रेगुलर Rice भी यहाँ पे ले सकते हैं। अब इसमें पानी डाल करके बीस मिनट तक इसे सोक करेंगे। अब यहाँ पे मैं एक हैवी बॉटम कढ़ाई ले रही हूँ। इसमें दो से तीन बड़े चम्मच पानी डाल रही हूँ। और अब इसमें मैं डालूँगी 500 हंड्रेड एम एल मिल्क। यहाँ पे मैं फुल क्रीम मिल्क ले रही हूँ और मिल्क में एक बॉयल आने देंगे। और अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ थ्री फोर्थ कप शुगर यानी चीनी। तो चीनी आपको अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालनी है, जितनी आपको खीर में चीनी चाहिए उसके हिसाब से आपको चीनी डालनी है। तो बिल्कुल लो फ्लेम में अब इसे पकने देंगे। अब यहाँ पे एक पैन चढ़ा रही हूँ और इसमें मैंने एक छोटा चम्मच घी का डाला। तो यहाँ पे मैंने कुछ मिक्स dryfruites लिए हैं, आप अपनी पसंद के कोई भी ले सकते हैं। अब इन्हें अच्छे से घी में रोस्ट कर लेंगे। तो ये अच्छे से रोस्ट हो गए हैं तो मैं इन्हें निकाल के एक प्लेट में रख लूँगी। और अब ये जो Rice हमने सोक किए थे ये बहुत अच्छे से सोक हो गए हैं, तो इसका पानी हटा देंगे और हाथों से इस तरीके से Rice को तोड़ लेंगे। तो बिल्कुल इस तरीके से आपको Rice को तोड़ना है हाथों से। और अब इसे मैं छान लूँगी। और यहाँ पे इसी पैन में अब मैं डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच घी। और ये जो Rice है अब इन्हें इस पैन में डालेंगे और बिल्कुल लो फ्लेम में इन्हें भूनेंगे जब तक कि वो पानी की आवाज़ आना बंद ना हो जाए। जो Rice में पानी रहता है वो हट जाना चाहिए। तो बिल्कुल लो फ्लेम में भूनेंगे, कलर चेंज करने की आपको ज़रूरत नहीं है। चावल बहुत अच्छे से भुन गए हैं तो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ 500 हंड्रेड एम एल मिल्क। Total chawal ki kheer बनाने में मैंने यहाँ पे वन litter मिल्क लिया है। हाफ़ मैंने चीनी के संग पकने के लिए रखा है और हाफ़ मैंने यहाँ पे चावल में डाल दिया है। साथ में अब कुछ केसर के धागे डाल रही हूँ एक अच्छे कलर के लिए, आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं। अब लो फ्लेम में बीच-बीच में स्पैचुला से स्टर करते हुए इसे पकाना है। फ्लेम बिल्कुल लो रखनी है। और ये देखिए मिल्क भी बहुत अच्छे से थिक हो रहा है।
तो बीच-बीच में स्टर करते रहेंगे, चलाते रहेंगे और लो फ्लेम में अच्छे से चावल को कुक करेंगे। अब मैं थोड़ा सा इसमें इलायची पाउडर भी ऐड कर रही हूँ एक अच्छे फ्लेवर के लिए। और अब इसे लो फ्लेम में पकने देंगे। तो ये देखिए चावल जो हैं वो काफ़ी कुक हो गए हैं। मैं एक बार चेक करती हूँ तो 90% तो ये कुक हो गए हैं, थोड़ा सा और बाकी है तो मैं थोड़ा सा और कुक करूँगी इन्हें। फ्लेम बिल्कुल लो रखनी है। तो चावल बहुत अच्छे से पक गए हैं। और यहाँ पे जो milk रखा था चीनी के साथ पकने के लिए, ये भी आधा हो गया है। तो बस अब इस milk में ये चावल ऐड कर देंगे। और शुगर तो मैंने पहले ही ऐड कर दी थी दूध में ही। और अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब मीडियम फ्लेम में इसे 4 से 5 मिनट के लिए अच्छे से पकाएंगे। साथ में जो dryfruites रोस्ट किए थे वो भी मैं ऐड कर रही हूँ। और अब इसे मीडियम फ्लेम में 4 से 5 मिनट और पका लेंगे ताकि ये थोड़ी और थिक हो जाए। तो बस खीर बनकर के तैयार है और इसे ठंडा करेंगे। ठंडी होने के बाद ये और थिक होगी। तो खीर ठंडी हो गई थी तो मैं इसे सर्व कर रही हूँ और बहुत ही यमी बनी है। तो आप भी ज़रूर बनाइए, बहुत टेस्टी बनती है। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं, आप हमसे जुड़े रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, लाइक, शेयर और कमेंट, और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि आने वाली रेसिपी का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। Thank you for watching video.